Hello friends, welcome back to my channel. Friends, ज़्यादातर हमारे घर में कभी-कभी सवेरे का गेहूं का आटा बच जाता है, तो वही रोज़ रोज़ पूरी पराठा खा खा कर हम बोर हो जाते हैं। तो आज हम बचे हुए गेहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी बनाने वाले हैं और इसमें तेल का इस्तेमाल भी बहुत ही कम होता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बड़े से बर्तन में मैंने यहाँ पर एक कटोरी चने की दाल ली है, आधी कटोरी उड़द की दाल ली है और आधी कटोरी मूंग की दाल ले ली है। अब हम इन सारी दालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन बार अच्छे से धो लेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर सारी दालों को अच्छे से दो से तीन बार धो लिया है। अब हम इसे दो से तीन घंटे तक भिगोने के लिए रख लेंगे। दो से तीन घंटे बाद हम देखेंगे कि हमारी सारी दालें अच्छे से भीग चुकी हैं और काफ़ी अच्छी फूल गई हैं। अब हम इसे एक बड़े से जालीदार बर्तन में निकालेंगे। ये देखिए, मैंने इसे एक जालीदार बर्तन में निकाल लिया है। अब हमें इसे मिक्सर में पीस लेना है, पर हमें इसे पीसते समय बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। ये देखिए, मैंने दाल को अच्छी तरीके से पीस लिया है। अब हम इसके लिए मसाला तैयार कर लेंगे। इसके लिए एक मिक्सी के जार में मैंने एक चम्मच धनिया ली है, एक चम्मच जीरा, पाँच से छः लाल मिर्ची ली है और दस बारह लहसुन की कलियां ले ली है। यहाँ पर मैंने तीन बड़ी इलायची ले ली है, दस से पंद्रह काली मिर्च के दाने लिए हैं और एक बड़ा चम्मच नमक का डाल दिया है। अब हम इसे मिक्सर में अच्छे से पीस लेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं मैंने मसाले को अच्छे से पीस लिया है। ये थोड़ा सा दरदरा है, फिर भी कोई बात नहीं, ये दरदरा भी चल जाता है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, पाव चम्मच मैंने यहाँ पर हींग डाल दी है और एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया है। अब हम इन सारे मसालों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पर सूखे मसाले का इस्तेमाल किया है। कई जगह पर इसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का भी पेस्ट इस्तेमाल किया जाता है। अब हम इसमें नमक चेक कर लेंगे, क्योंकि हमने मसाला पीसते समय भी इसमें नमक डाला था, तो मुझे थोड़ा सा नमक कम लग रहा है, इसलिए मैंने थोड़ा सा नमक इसमें डाल दिया है। अब हम इसे फिर से एक बार अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। आप इसमें अपने हिसाब से नमक डाल सकते हैं। तो ये देखिए, मेरा सवेरे का रोटी का आटा बच गया था, तो इसी से आज हम बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सा नाश्ता बनाने वाले हैं। सबसे पहले हम आटे को अच्छी तरीके से मसल लेंगे। उसके बाद हम इसके चार इक्वल पार्ट कर लेंगे। इसकी लोई हमें ज़रा बड़ी ही काटनी है, क्योंकि हमें इसकी बड़ी-बड़ी रोटियां बेलनी है। तो ये देखिए, इस तरीके से हम लोई काट करके इसे अच्छे से चिकना कर लेंगे। हम एक बड़ी सी लोई ले लेंगे और इसे अच्छे से एक बार फिर से चिकना कर लेंगे और इसे सूखे आटे में डिप करके इसे बेल लेंगे। ये रोटी हमें थोड़ी सी मोटी ही बेलनी होती है, जितनी हम पूरी बेलते हैं उतनी हमें इसे बेलकर तैयार कर लेना है। आप देख सकते हैं, इसी तरीके से गोल गोल घुमा करके हमें रोटी को बड़ा बेल लेना है। बीच बीच में हम इसमें सूखा आटा भी लगाते जाएंगे और इसे बेल लेंगे। इसी तरीके से अलटते पलटते हुए हमें रोटी को बड़ा बेल लेना है। ये रोटी हमें ज़्यादा पतली नहीं बेलनी है। जैसे कि मैंने आपको बताया, जितनी हमारी पूरी मोटी होती है उतना ही हमें इसे बेल लेना है। देखिए, मैंने रोटी बेल करके तैयार कर ली है। अब हम इसकी छोटी-छोटी पूरियाँ कट करेंगे। तो पूरी कट करने के लिए मैंने यहाँ पर बड़े से लोटे का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास कटोरी है तो आप कटोरी से भी इसे कट कर सकते हैं। तो ये देखिए, हम साइड का पोर्शन अब हटा देंगे। ये हमारी छोटी-छोटी पूरियाँ बनकर तैयार हो गई हैं। ये जो साइड का बचा हुआ आटा निकला है इसे हम मसल कर फिर से इसकी रोटी बना लेंगे। तो इसी तरीके से हम सारी पूरियाँ बेल करके तैयार कर लेंगे। तो चलिए अब हम अपना नाश्ता बना लेते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से हम एक पूरी ले लेंगे और एक छोटे चम्मच की मदद से हम इसमें दाल की फीलिंग रख लेंगे जितनी कि आसानी से आ जाए। अब हम हाथों से थोड़ा सा इसे दबा देंगे ताकि इसे फोल्ड करते समय परेशानी ना हो। और इसी तरीके से दोनों किनारों को मिलाकर हम इसे अच्छे से चिपका लेंगे। इसे चिपकाने के लिए हमें पानी या किसी भी तरह की स्लरी की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये बहुत ही आसानी से चिपक जाते हैं। ये देखिए, इसी तरीके से मैंने सारी पूरियों को अच्छे से फील करके चिपका लिया है। तो चलिए अब हम इसे पका लेते हैं। इस नाश्ते को हम पानी में पकाने वाले हैं। इसके लिए मैंने बड़े से बर्तन में साफ़ पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे और आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। इसी के साथ हम पानी को अच्छे से उबलने देंगे। आप देख सकते हैं पानी हमारा अच्छे से उबलने लगा है। अब हम इस नाश्ते को एक एक करके पानी में डाल देंगे। पानी में तेल और नमक डालना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि तेल डालने से ये जो नाश्ता है एक दूसरे को चिपकेगा नहीं और नमक डालने से हमारी ये जो आटे की परत है उसमें भी एक बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाएगा। इसे डालने के बाद हमें इसे बिल्कुल भी नहीं चलाना है। जब ये पक जाएंगे तो अपने आप ही ऊपर आ जाएंगे। आप देख सकते हैं जैसे कि हमारा पानी अच्छे से उबलने लगा तब ये अपने आप ही ऊपर की तरफ आ गए हैं। इसके बाद हम कलछी की मदद से इसे धीरे-धीरे चला लेंगे। इसके बाद हम इसे 15 से 20 मिनट तक इसी तरीके से पका लेंगे। गैस की फ्लेम हमें हाई ही रखनी है। इसके अंदर दाल जो होती है वो कच्ची होती है, इसलिए हमें इसे धीरे-धीरे पका लेना है। 15 से 20 मिनट बाद हम देखेंगे कि इनका कलर चेंज हो गया है और ये जो हमारा नाश्ता है अच्छे से पक चुका है। अब हम एक झारे की मदद से इन्हें एक-एक करके एक बड़ी सी थाली में निकाल लेंगे। ये देखिए, मैंने सारे नाश्ते को एक बड़ी सी थाली में निकाल लिया है। अगर आप चाहे तो इसे गर्मा-गर्म अचार या सिरका के साथ खा सकते हैं। ये गर्मा-गर्म भी बहुत ही अच्छे लगते हैं। इसे खाने का मैं आपको दूसरा तरीका दिखाऊंगी। इसके लिए हमें इसे फ्राई करना होगा। तो इसके लिए चाकू की मदद से हम इसके छोटे-छोटे पीसेस कर लेंगे।
मैंने यहाँ पर चार से पाँच पीसेस कर लिए हैं। अगर आप चाहे तो इसके दो या तीन पीसेस भी कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इसके पीसेस कर लिए हैं। अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। तो तड़का लगाने के लिए गैस पर मैंने एक चम्मच तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद हम इसमें एक बड़ा चम्मच राई डालेंगे। राई को अच्छे से तड़कने देंगे। उसके बाद हम इसमें एक बड़ा चम्मच जीरा डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें लहसुन डालेंगे। लहसुन थोड़ा सा हम इसमें ज़्यादा ही डालेंगे और लहसुन को कचर कर डालेंगे। कचर कर डालने से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इसे तेल में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हमें लहसुन को ज़्यादा नहीं पकाना है। इसके बाद हम इसमें तुरंत ही नाश्ते के सारे पीसेस डाल देंगे। पीसेस डालकर हमें इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और गैस की फ्लेम हमें मीडियम कर देनी है। इसी तरीके से अलटते पलटते हुए हमें इन्हें अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेना है। लहसुन को हमने ज़्यादा इसलिए नहीं फ्राई किया था क्योंकि इन्हें फ्राई करते समय लहसुन भी अपने आप फ्राई हो जाता है। इन्हें फ्राई करने के लिए ज़्यादा समय नहीं लगता है। आप देख सकते हैं ये ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और करारे हो गए हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। इसे आप गर्मा-गर्म टोमेटो केचप, अचार या सिरका के साथ खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं और ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.